नमस्कार घ्रेलूपचार में आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में सत्रु बाधा दूर करने का एक तांत्रीक छोटा सा टोटका है जिसके करने से सत्रु आपका कुछ भी नहीं बिगाड सकता है आप हमेशा उसके ऊपर हाबी रहेंगे यानि आपका वो कुछ बिगाड नहीं सकता आप उससे हमेशा ही पांच कदम आगे रह सकते हैं तो यह टोटका मैं आपको दे रहा हूँ जो तांत्रीक यह टोटका है दोस्तों आएए इसका विवरण और टोटका किस हिसाब से है दोस्तों कच्छुआ से सभी पर्चित हैं जो एक जल्वी जीव है जो की जल में ही रहता है और आप लोग इससे सभी पर्चित होगें कच्छुए के नाम से तो आएए कच्छुआ की कच्छुए की नख मतलब नाखून धारण करने वाला सत्रू बाधा से हमेशा मुक्त रहता है सत्रू धारक का कुछ भी नहीं बिगाड सकता पच्छुए को काले धागे में पिरोह कर गले में धारण कर लेना चाहिए इससे दीनवार की कोई जरूत नहीं है दोस्तों इसमें न कोई दीनवार की जरूत है न कोई तंतर न मंतर किसी क्या हो सकता नहीं है आप जबी भी उसका नख प्राप्त हो जाए यानि नाखून तो आप काले धागे में पिरोह के गले में बाच सकते हैं आपके पीछे हजारों दुस्मन होगा आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता दुस्मन से हमेशा पांच कदम रहने के लिए ये अतिव उतम तोटका है जी तो इस तोटके को एक बार और सुन लें कच्छुआ से सभी लोग परचीत हैं एक जल जीव है इसका नाखुन को धारण करने वाला ब्यक्ति को सत्रू कभी भी पिछा नहीं करता न उसका कुछ बिगाड़ सकता है धार करता सत्रू से मुक्त रहता है कच्छुए को काले धागे में पिरोह कर गले में धारण कर लेना चाहिए यानि कच्छुए का नख काले धागे में बांद के और गले में धारण कर लें इससे आप का सत्रू कुछ नहीं बिगाड़ सकता आप हमेसा उस पर हाभी रह सकते हैं आप बिजयी रह सकते हैं ये छोटा सा तांत्रिक टोटका अती ही कलाकार है तो आप इसे आजमावें इसमें दीन वार कोई मंत्र की जरूरत नहीं है वो ऐसा ही पावरफुल है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही और मुझे दीजिये इजाजात नमस्कार